हेलो बच्च आज हम करने वाले थ्री डामेशन जोमेट्री का सेकेंड पार्ट जिसमें हम पहला कोशन लेंगे जिसमें बोला कि हम फाइंड एक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थू दिस एंड पैरलल तू दिस बिल्कुल मैंने पहली वीडियो में इसके फर्स पार्ट में eduladay गोड़न होता जो इसका वैक्टर अब भी वैक्टर जो उसके पैरलल होता यहां मै ने पहली वीडियो बता दिया था आफ आर वेक्टर ईक्वाइब —बी वैक्टर जो पैरलल रां 역 जकार होगा और सब्समें लेंग्ड लेंड से लेंड डू x1 यानिके 5 upon me direction ratio of parallel vector यानिके 2 is equal to y minus y1 minus करेंगे तो यह plus का 2 हो जाएगा upon me minus 1 is equal to z minus z1 यानिके 4 upon me kika coefficient यानिके यह partition form में होगा यह vector form में हो गया next question में देखिए हमसे बोला है fine direction ratio of this line तो जब line standard form में लिखा हो x minus x1 upon a is equal to y minus y1 upon b is equal to z minus z1 upon c तो यही जो होता है a b c इस line का direction ratio होता है तो direction ratio of this line क्या होगा a comma b comma c तो पहले हम क्या करते हैं इस line को standard form में लिख लेते हैं तो इसको पहले हमें क्या करना पर टू से इवाइट करना ओपर नीचे यह हो जाएगा x minus 1 by 2 upon 2 by 2 क्या हो जाएगा इसमें सिर्फ क्या करना पड़ा माइन से डिवाइट करना क्या पड़ेगा नुमेरेटर दिने में तो यह जाएगा y minus पोर आप ओन में माइनस का 7 यह तो है लिखाओ एक टेंडर फोर में तो जेट प्लस बन अपन में टू यानि एक स्वाइट का कोफिशेंट आपको वन रखना आप यह स्टेंडर फोर में आ गया तो जो डाइरेक्शन रेशियो होगा इस लाइन का वो क्या हो जाएगा एक सब्सक्राइब होगा तो उसके डाइरेक्शन रेशियो का प्रड़क्ट जीरो होगा यह एक सब्सक्राइब करना होगा फिर नीचे एकस माइनस वन अपन में माइनेस 3 यह तो श्रीक लिखा हुआ है y माइनेस 2 अप़ों 2 लेमडा ये भी ठीक लिखा हुआ जड क्रिख स्टाफ ऑप औन्टु यहां भी सह लिखा हुआ x-1 कर होगा यह का दिवाइड करना होगा यह सपर लेंज स्ञट हो जाएक सिक्स अप minus 3 into में 3 lambda, minus 9 lambda, 2 lambda into 1, plus में 2 lambda, 2 into में minus 7, minus 14 is equal to 0, तो यहां से आजाएगा, minus 7 lambda is equal to 14, तो lambda की value आजाएगी, minus 2, देखें, next question थम ते बोला क्या है, इस alpha, beta, gamma with the angle of inclination of line with x-axis, y-axis and z-axis, find value of this, alpha, beta, gamma क्या है, line का तीनों x-axis के साथ angle दे रखा था, इसके लिए मैंने concept पढ़ा हुआ था, पहली वीडियो बता था कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, यह किसके एकोल होता है, one के, वाट हमें यहां पर तो यह दे रखा है, तो हमें cos 2x का formula याद होना चाहिए, half angle, cos 2x के इसके एकोल होता है, two cos square x minus one, तो cos 2 alpha को हम क्या लिख सकते है, two cos square alpha minus one, इसे लिख सकते है, two cos square beta minus one plus two cos square gamma minus one, अब हम क्या करेंगे, इसमें से, इसमें से, इसमें से two common ले ले लेते हैं, यह हो जाएगा, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, और यहां से क्या बच गया, minus one minus one, minus one, यह बचा minus three, यह तो one हो जाएगा, तो two into one minus three, तो answer क्या जाएगा, two minus three, यानि minus one क्या होगा, इसका answer, next question है, जिसमें हम ते बोला गया है, right direction cosine of a line equally inclined to the coordinate axis, यानिके, आपको given है, alpha equal to beta is equal to gamma, और आपको direction cosine निकालना है, यानिके, आपको निकालना है, cos alpha क्या होगा, cos beta क्या होगा, और cos gamma की value क्या होगी, ठीके, तो हम जानते है, relation क्या होता है, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, ये one के equal है, तीनों तो equal ही alpha, beta, gamma, तो हम क्या लिख देते हैं, सबको alpha लिख देते हैं, cos square alpha plus cos square alpha, beta भी alpha के equal होगा, gamma भी alpha के equal होगा, तो यह हो जाएगा 3 cos square alpha is equal to 1 तो cos square alpha is equal to 1 by 3 तो cos alpha is equal to 1 by root 3 cos beta भी हो जाएगा 1 by root 3 या cos gamma भी क्या हो जाएगा 1 by root 3 नेक्स्ट कोश्चन में हमें क्या बोला देखिए नेक्स्ट कोश्चन में बोला align make angle 90, 60 and theta with x, y and z axis तो theta की value क्या होगी यह बतान है तो हम जानते हैं cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is equal to 1 alpha हमें दे रखा 90 degree तो cos square 90, beta हमें दे रखा 60 तो cos square 60, gamma हमें निकालने को बोला है cos square यानि कि gamma की जगा लिख दीजे, theta is equal to worth cos 90 0, cos 60 1 by 2, 1 by 2 का square 1 by 4 plus cos square theta is equal to 1 तो cos square theta is equal to 1 minus 1 by 4 तो cos square theta is equal to 3 by 4 तो cos theta is equal to हो जाएगा root 3 by 2 root 3 by 2 60 degree, 30 degree पहाएगा तो theta किसके एकोल हो जाएगा 30 degree, theta हमार होगा 30 degree देखें next question यह most important question हमें निकालना find foot of perpendicular from this point on the line एक point का हमें foot of perpendicular निकालना इस line पे यह हमें एक line दे रखा है जिसका direction ratio कितना है minus 1, 3, minus 2 इस line का direction ratio दे रखा है और इसके उपर foot of perpendicular निकालना किस point से यह मालोग P point है 0, 2, 7 और हमें यह वाला point निकालना है मालोग Q point निकालना है Q point हमें निकालना है इसको general point माल ले तो X, Y, Z यह Q point हमें निकालना है तो देखिए बच्चो सबसे पहले हमें क्या करना है इसका general point निकालना है इस line पे से एकवल होगा तब माइनेस के माइनेस टू एक्स की वैलू आ जाएगी वाई किसके एकवल हो जाएगा यह हो जाएगा थ्री के प्लस वन हो जाएगा z किसके एकवल हो जाएगा यहां multiply होगा minus 2k plus 3 तो हमें general point q तो मिल गया q हमारा क्या हो गया minus k minus 2 3k plus 1 minus 2k plus 3 हमारा general point आ गया क्यों यहीं हमें निकालना अगर किसी तरह के की value आ गया तो हमारा foot of perpendicular भी आ जाएगा तो हम क्या करते हैं इसके लिए direction ratio of pq निकाल लेते हैं pq का direction ratio निकालते हैं तो दो point जब दिया हो तो direction ratio कैसे निकालते हैं एक में से दूसरे को minus करके हमें क्या करना होगा q के point में से इसको क्या करना होगा p वाले point को minus करना होगा यानि कि minus k minus 2 minus 0 तो क्या जाएगा माइनेस के माइनेस 2 ही रहेगा पिर इस में से 2 को माइनेस करना पड़ेगा 3K प्लस 1 में से 2 को माइनेस करेंगे तो कितना आएगा 3K माइनेस 1 आजाएगा पिर इस में से 7 को माइनेस करना पड़ेगा तो minus 2 के plus 3 में से जम 7 को minus करेंगे तो आएगा minus 2 के इस में से 7 को minus करेंगे तो minus का 4 आ जाएगा ये PQ line का direction ratio आ गया क्यूंकि PQ line और ये हमारा जो given line है दोनों एक दूसरे के क्या है perpendicular तो दो line जब perpendicular होता है तो क्या condition होता है A1 A2 plus B1 B2 plus C1 C2 किसके equal होता है 0 के तो ये रहा इसका direction ratio और ये रहा इस line का direction ratio ये हो गया A1 A2 B1 B2 और C1 C2 को 0 कर देते है तो इसको multiply करेंगे minus 1 तो ये क्या हो जाएगा K plus 2 अब इसको multiply करना 3 तो ये हो जाएगा 9 K minus 3 और इसको multiply करना minus 2 K से minus 2 तो ये हो जाएगा 4K इसको minus 2 से multiply करें तो plus 8 is equal to 0 तो यहां पर हमारे पास कितना आजाएगा 14K 14K और यह कितना हो जाएगा 8, 2, 10, 7 उधर जाएगा minus 7 तो lambda की जो value आजाएगी वो जाएगी minus 1 by 2 lambda आगया तो अब हमारा foot of perpendicular जो कि हमें Q निकालना था वो आजाएगा तो foot of perpendicular Q हमारा क्या हो जाएगा K की जाएगा lambda नहीं क्या है K की जाएगा हमें कितना लिख देना है minus 1 by 2 माईनिस 1 by 2 ढाले तो यह जाएगा plus 1 by 2 minus 2 कॉमा यह डालेंगे तो यह जाएगा minus 3 by 2 plus 1 यहाँ ढालेंगे तो कितना हो जाएगा 1 plus में 3 तो हमारा foot of perpendicular हो जाएगा minus three by two comma यह हो जाएगा minus one by two comma four यह हमारा foot of perpendicular होगा देखे next question हमारे पास है जिसमें क्या बॉला गया है देखे next question हमारे पास जिसमें मोला है find value of lambda so that lines are perpendicular यह line इसके क्या है perpendicular दो लाइन जब पर पेंडिकुलर होगा तो क्या कंडिशन होता है A1 A2 प्लस B1 B2 प्लस C1 C2 is equal to 0 तो पहले स्टेंडर फॉर में कर लेते हैं तो यह तो है यह स्टेंडर फॉर में X-5 upon 5 lambda plus 2 इसे करना होगा तो यह हो जाएगा Y-2 upon minus 5 इसे भी करना होगा तो Z-1 upon में यह प्लस का वन हो जाएगा दूसरा वाला लाइन X upon 1 ठीक है यह 2 से डिवाइड करना होगा उपर नीचे तो यह हो जाएगा Y-1 by 2 upon में 2 lambda इसको minus 1 से डिवाइड करना होगा Z-1 upon में 3 अब यह इस्टेंडर फॉर में माइनेस 10 lambda इसको इससे multiply करेंगे plus का 3 is equal to 0 तो यह कितना होजाएगा माइनेस 5 lambda plus 5 is equal to 0 तो 5 lambda is equal to 5 तो lambda की value कितनी आ जाएगी 1 देखें नेक्स्ट कोस्टिन हमारे पास क्या बोला find point on a line this at a distance 5 unit from this line का equation हमारे पास क्या दे रखा line का equation दे रखा यह इसका हम general point अगर निकाले line पर अगर हम general p point हमारे पास दे रखा p point दे रखा 1,3,3 और general point अगर हम कोई q निकाले तो वह कितना आ जाएगा इसको k के equal कर देंगे तो general point हमारा कितना आजाएगा p पर line पर general point हमारा जाएगा 3k minus 2 और यह हो जाएगा 2k minus 1 यह हो जाएगा 2k plus 3 अब हमने इस line पर एक general point निकाल लिया जो के हमें निकालना find point on the line यही q point हमें निकालना है और p का q से distance कितना दिरा का 5 यानि के p q का जो length हो कितना दिरा का 5 अब हम distance formula लगा लेते हैं इसमें से इसको minus करें तो 3k minus 3 का square distance formula इसमें ते इसको minus करें 2k minus 4 का square प्लस इसमें से इसको minus करें तो क्या जाएगा 4k square is equal to क्या दिरा का 5 squaring कर देते हैं दोनों तरफ और square भी खोल देते हैं इसको यह हो जाएगा 9k square plus में 9 minus का 18 यह हो जाएगा कितना k इसका all square खोलते हैं तो 4k square plus 16 minus का 16k और इदर हो जाएगा 4k square इदर square करेंगे तो क्या जाएगा 25 यह हो जाएगा कितना 17k square और k कितना हो जाएगा minus का 34k और यह plus का 25 is equal to 25 यह कट जाएगा और इसमें से k common हो जाएगा तो k common लेंगे तो यह हो जाएगा 17k minus 34 is equal to 0 बचा तो यह हो जाएगा k is equal to 0 और इसको 0 करेंगे तो k की value क्या जाएगी 2 क्योंकि यह 34 है तो यहां से आजाएगा k की 2 value आ गई तो q भी 2 आएगा जब एक बार k की जगा हम 0 डालेंगे तो हमारा point क्या आएगा minus 2 comma minus 1 comma 3 और दूसरा point क्या जाएगा जब हम 2 डालेंगे तो 2 3 जा 6 minus 2 यानिके 4 और जब इसमें 2 डालेंगे तो 4 minus 1 यानिके 3 जब इसमें 2 डालेंगे तो 4 प्रेंगे यह हमारा दो point आ जाएगा उस लाइम पे